सो गाइज, इस वीडियो में हम बात करेंगे सैमसंग के Galaxy A seventy two smartphone के बारे में, जो कि जल्दी ही मार्केट में आने वाला है और इसके बारे में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन हमारे सामने आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, गैलेक्सी A series के नेक्स्ट जनरेशन के स्मार्टफोन आपको काफ़ी जल्दी ही देखने को मिलेंगे और इसमें काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स के मॉडल्स आएंगे। अगर गैलेक्सी A series के अगले साल के वेरिएंट्स की हम बात करें तो Galaxy A thirty two smartphone आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा A fifty two smartphone के भी दो वेरिएंट आएंगे और A seventy two smartphone के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। तो स्वागत आप सबका हमारे चैनल पर। जानकारी के लिए वीडियो में एंड तक जुड़े रहें और दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी टेक वीडियोस मिलती रहें। तो दोस्तों आप सबको पता है गैलेक्सी ए फिफ्टी वन और ए सेवेंटी वन कितने कमाल के स्मार्टफोन्स हैं और फिलहाल भी ये मार्केट में अवेलेबल हैं, लेकिन काफ़ी टाइम से इनका अपग्रेड कोई आया नहीं है और काफ़ी टाइम से कस्टमर्स को वेट था कि नए जनरेशन के स्मार्टफोन्स कब मिलेंगे। तो यहाँ पे गैलेक्सी A fifty to और ए सेवेंटी टू ये दोनों स्मार्टफोन काफ़ी जल्दी ही देखने को मिलेंगे और इनके बारे में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन हमारे सामने आ चुकी है। तो यहाँ पे चलिए बात कर लेते हैं Galaxy A seventy two smartphone के बारे में कि यहाँ पे क्या कुछ अपग्रेड होने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों इस स्मार्टफोन के डिज़ाइन के बारे में। तो इसके रेंडर्स हमारे सामने आ चुके हैं और आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह का डिज़ाइन इस स्मार्टफोन का आपको मिलने वाला है। यहाँ पे डिज़ाइन में कोई मेजर चेंज इस स्मार्टफोन में आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर फ्रंट की बात करते हैं तो सेम सेंटर में पंच होल वाला डिज़ाइन दिया गया है जो कि बाकी के सैमसंग के स्मार्टफोन्स में भी मिलता है। यहाँ पे आपको थोड़े थिन बेजल्स देखने को डेफिनेटली मिल सकते हैं, अदरवाइज सिमिलर टाइप का ही आपको फ्रंट में डिज़ाइन यहाँ पे मिलेगा। अगर बैक डिज़ाइन की भी दोस्तों बात करते हैं तो कोई बड़ा चेंज आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। हाँ, इसका जो कैमरा बम्प है वो थोड़ा बड़ा हो गया है क्योंकि यहाँ पे कैमरा में थोड़े बहुत इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन बैक डिज़ाइन भी आपको यहाँ पे सिमिलर टाइप का ही देखने को मिलने वाला है जो कि गैलेक्सी ए सेवेंटी वन में दिया गया था। हालांकि कुछ नए कलर ऑप्शंस डेफिनेटली यहाँ पे आ सकते हैं। तो डिज़ाइन वाइज कोई मेजर चेंज यहाँ पे नहीं बोल सकते, थोड़े बहुत चेंजेस किए गए हैं, लेकिन दिखने में स्टिल ये स्मार्टफोन काफ़ी स्टाइलिश है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पे भी कोई बड़ा चेंज आपको इस बार नहीं मिलेगा। Same six point seven inch का ही आपको डिस्प्ले मिलने वाला है जो कि ए सेवेंटी वन स्मार्टफोन में भी था। ये full H D plus resolution के साथ में आएगा, लेकिन थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट इसके अंदर भी आपको देखने को मिल सकता है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले की बजाय सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले इसमें आपको मिल सकती है जो कि Galaxy M fifty one smartphone में दी गई थी। ये डिस्प्ले थोड़ी ज़्यादा थिन होती है as compare to super AMOLED display और थोड़ा ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस आपको प्रोवाइड करवाती है। तो यहाँ पे डिस्प्ले वाइज अगर बात करें तो डेफिनेटली हमेशा से गैलेक्सी A series के स्मार्टफोन काफ़ी अच्छे रहते हैं और यहाँ पे भी कमाल का एक्सपीरियंस आपको मिलने वाला है। इसके साथ ही इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट भी आपको इस स्मार्टफोन के साथ में मिलेगा। अगर गाइज यहाँ पे बात करते हैं स्मार्टफोन के कैमरा के बारे में तो यहाँ पे सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। इस स्मार्टफोन के कैमरा की पूरी डिटेल हमारे सामने आ चुकी है। यहाँ पे प्राइमरी सेंसर होगा सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का, इसके अलावा ट्वेल्व मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा यहाँ पे दिया जाएगा और पाँच पाँच मेगापिक्सल के दो कैमराज होंगे, एक मैक्रो शॉट्स के लिए और एक डेप्थ सेंसर।
लेकिन अच्छी बात यह है कि इस बार यहाँ पे आपको ओ I S का सपोर्ट देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन यहाँ पे दी जाएगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात होगी और वीडियो क्वालिटी डेफिनेटली इससे थोड़ी इंप्रूव होगी। अगर फ्रंट कैमरा की बात करें तो बत्तीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट गाइज यहाँ पे बात करते हैं स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में। तो इस बार ऐसी इन्फॉर्मेशन है कि यहाँ पे आपको दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे। इसमें एक फोर जी वेरिएंट होगा जो कि Snapdragon seven twenty G chipset के साथ में आएगा, और जो दूसरा वेरिएंट होगा स्मार्टफोन का उसमें आपको फाइव जी देखने को मिलेगा, लेकिन उसके बारे में कोई कंफर्म इन्फॉर्मेशन नहीं है कि कौन सा चिपसेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ऐसे मैक्सिमम चांसेस है कि यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी मिल जाए, या फिर हो सकता है कि अगर आपकी किस्मत अच्छी रही तो एक्सिनोस टेन एटी चिपसेट यहाँ पे दे दिया जाए, जो कि सैमसंग की तरफ से लेटेस्ट प्रोसेसर है और काफ़ी अच्छा चिपसेट डेफिनेटली आप इसको बोल सकते हैं। लेकिन मैक्सिमम चांसेस यही हैं कि क्वालकॉम का ही यहाँ पे कोई प्रोसेसर मिलेगा। ये सेवन फिफ्टी जी हो सकता है या फिर seven six five G processor आपको यहाँ पे मिल सकता है। इसके अलावा इस स्मार्टफोन में आपको सिक्स जी बी और एट जी बी के रैम वेरिएंट मिलेंगे और one twenty eight G B तक की स्टोरेज के ऑप्शन यहाँ पे दिए जाएंगे। तो ओवरऑल अगर बात करें परफॉर्मेंस में यहाँ पे डेफिनेटली थोड़ा इंप्रूव होगा अगर हम बात करते हैं खासतौर पे फाइव जी वेरिएंट के बारे में। अगर कुछ और इन्फॉर्मेशन की यहाँ पे बात करें तो इस बार भी स्मार्टफोन में आपको three point five M M audio jack देखने को मिलेगा। और अच्छी बात यह है दोस्तों कि यहाँ पे आपको गैलेक्सी A series के सभी फीचर्स मिल जाते हैं जो कि काफ़ी प्रीमियम बनाते हैं इन स्मार्टफोन्स को। अगर बैटरी की बात करें तो यहाँ पे forty five hundred M A H की आपको बैटरी देखने को मिलेगी, लेकिन अभी तक ये कंफर्म नहीं है कि कितने वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट यहाँ पे दिया जाएगा। मैक्सिमम चांसेस यही है कि पच्चीस वोट की फास्ट चार्जिंग आपको इस स्मार्टफोन के साथ में मिलने वाली है। तो अगर ओवरऑल इस स्मार्टफोन के बारे में बात करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आपको कोई खास बड़ा चेंज देखने को नहीं मिलेगा। स्लाइटली इंप्रूवमेंट आपको इसकी परफॉर्मेंस में डेफिनेटली मिलेगी, इसके साथ में फाइव जी आ जाएगा और थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट आपको इसके कैमरा में भी मिलेगी। लेकिन अगर यहाँ पे आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी इस बार सैमसंग प्रोवाइड करवा देता है तो ये काफ़ी कमाल का अपग्रेड हो सकता है, लेकिन इसके चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम है कि यहाँ पे आपको नाइन्टी हर्ट्ज देखने को मिले। अगर इनके लॉन्च की बात करते हैं तो ऐसा आप मान सकते हैं कि फरवरी या मार्च महीने के अंदर इन स्मार्टफोन्स का लॉन्च होगा, जिसमें सैमसंग गैलेक्सी A series के काफ़ी सारे नए स्मार्टफोन्स आएंगे। अगर प्राइस वाइज बात करें तो ये स्मार्टफोन सेम तीस से पैंतीस हज़ार रुपये के बजट में ही आपको देखने को मिलेगा और इस बजट के अंदर सैमसंग की तरफ से एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो आप हमें बताइए दोस्तों कि आपको Galaxy A seventy two smartphone कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.